भारत में कोरोना के मामलों की संख्या में मामूली गिरावट दिखाई दी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार बीते 24 घंटे के दौरान देश भर में कोविड 19 के 1260 नए केस सामने आए। वहीं मंत्रालय ने एक प्रेस विज्ञप्ति में कहा कि साप्ताहिक और दैनिक संक्रामकता दरों में भी लगातार गिरावट आई है। देश का रिकवरी रेट अट्ठानवे दशमलव छिहत्तर फीसदी पर पहुंच गया है। शुक्रवार को देश में कोरोना के 1335 नए मामले सामने आए थे, जबकि गुरुवार को 1225 मामले मिले थे। कोविड की दूसरी लहर से तुलना करें तो तीसरी लहर में पीक आने के बाद कोरोना के मामलों में तेजी से गिरावट देखी गई है। सभी राज्यों में नए केस लगातार कम हो रहे हैं। आधिकारिक जानकारी के अनुसार देश में अब कोरोना के कुल 13,445 एक्टिव केस रह गए हैं। वहीं आपको बता दें कि आज सुबह तक भारत का कोविड टीकाकरण कवरेज जो रहा वो एक सौ चौरासी करोड़ बावन लाख से अधिक हो गया। इसी बीच डॉक्टर प्रज्ञा यादव ने कहा कि डेल्टा और अन्य खतरनाक चिंताजनक वेरिएंट के मामले में पहली खुराक में कोविशील्ड और दूसरी खुराक में कोवैक्सीन दिए जाने पर अच्छे नतीजे मिले। अध्ययन के निष्कर्ष जर्नल ऑफ ट्रैवल मेडिसिन में प्रकाशित किए गए। प्रज्ञा यादव ने कहा कि अध्ययन में तीन श्रेणियों में टीके के प्रभाव का आकलन किया गया और परीक्षण के तहत सभी लोगों की नज़दीक से निगरानी की गई। अध्ययन से पता चलता है कि ओमिक्रॉन के मामलों में टीकाकरण उपरांत बनी प्रतिरोधी क्षमता छह महीने बाद कमजोर होने लगी। इससे टीकाकरण रणनीति में बदलाव करने की जरूरत पड़ सकती है। फिलहाल हम बात करेंगे जनपद सहारनपुर की। आपको बता दें लगातार जनपद सहारनपुर में बीते दो दिनों से एक भी केस सामने नहीं आए। फिलहाल सक्रिय केस की संख्या शून्य है, यानी कि सहारनपुर पूरी तरह से फिलहाल कोरोना से मुक्त है। और इस दौरान बाजारों में भी कोरोना से बचाव हेतु सावधानियां बरती देखी जा रही हैं लोगों के द्वारा। इसीलिए आप लोग भी अभी भी सावधान रहिए, कोरोना से बचाव हेतु सावधानी ज़रूर बरतें। आज के लिए इतना ही, एक बार फिर हाजिर होंगे लेटेस्ट अपडेट के साथ।